हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो? उम्मीद है आप लोग सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम बिल्कुल ठीक है। Welcome back to my channel NJ recipe and vlogs. तो यहाँ पर मैं जा रही हूँ हसनैन को लेके हॉस्पिटल। आप लोगों ने पिछला व्लॉग तो देखे ही होंगे, हम आ गए हैं पुणे। पुणे में आने के दूसरे दिन ही हसनैन को काफ़ी उल्टियाँ और रात में ही लूज़ मोशन होने लगे थे, तो मैं यहाँ पर उसको लेकर जा रही हूँ हॉस्पिटल। काफ़ी उसकी तबीयत ख़राब हो गई थी, एकदम लो सा भी लग रहा था वो, तो इस वजह से फिर मैं उसको लेकर पहले हॉस्पिटल चली गई। फिर डॉक्टर को बताया उसको, डॉक्टर ने चेकअप किया और उसके बाद बताया कि उसको इंडाइजेशन का प्रॉब्लम हो गया है, तो इस वजह से उसको मेडिसिन वगैरह दे दिए थे और फिर बाद में वो दोपहर के बाद अच्छा हो गया था। और मैं इस वजह से उसको फ़ौरन हॉस्पिटल लेकर गई ताकि नेक्स्ट डे हमें निकलना भी था गाँव के लिए, ससुराल जाना था मुझे, तो इस वजह से उसको लेकर भी नहीं बैठी, फ़ौरन से उसको लेकर चली गई हॉस्पिटल ताकि वो ठीक हो जाए और फिर ट्रैवल वापस से करने के लिए वो रेडी हो जाए। तो खैर यहाँ पर निकल रहे हैं हम लोग डॉक्टर को दिखाने के लिए हसनैन को। हमारे सोसाइटी के करीब ही एक हॉस्पिटल है छोटा सा, तो फिर बस वहीं पर ही इनको दिखा दिया मैंने हसनैन को। बाजू में ही मेडिकल था तो वहाँ से दवाइयाँ भी ले लिया था मैंने और फिर अब इसके बाद चलेंगे हम घर। हॉस्पिटल से आने के बाद फिर से कामों में लग गई मैं। यहाँ पर कपड़े वगैरह रखे हुए थे फ़ोल्ड करने के, तो वो भी फ़ोल्ड कर लूँगी। और बीच बीच में आके मुझे ज़ैनब काफ़ी परेशान कर रही थी, मैं भी इरिटेट हो चुकी थी। तो खैर जैसा भी बच्चों को संभाल लिया था मैंने और हसनैन को फिर बाद में खिचड़ी भी बना कर दी उसको, उसने फिर खा लिया, उसको मेडिसिन वगैरह सब करवा दिया मैंने। मेडिसिन वगैरह खिलाने के बाद फिर उसको मैंने सुला दिया था थोड़ा एक डेढ़ घंटे के लिए, तो वो फिर उठाना तो एकदम फ्रेश होके उठा। उसके बाद उसको अल्हम्दुलिल्लाह उल्टी भी नहीं हुई और लूज़ मोशन भी नहीं हुई। यहाँ की दवाई है ना उसको है ना जल्दी सूट हो जाती है, गाँव की दवाई ना बिल्कुल भी सूट नहीं होती है। इस वजह से मैंने उसको कोई चांस लिया ही नहीं, बस उसको हॉस्पिटल में दिखाया और बस आ गए घर पे। और यहाँ पर हो गया रात का टाइम। यहाँ पर मैं आज बनाऊंगी अंडा पुलाव। काफ़ी दिन हो गए आपसे रेसिपी शेयर नहीं करी, इस वजह से तो मैंने सोचा कि चलिए आज अंडा पुलाव बना रही हूँ तो रेसिपी भी शूट कर लूँगी और आप लोगों से शेयर कर लूँगी। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले किचन टॉप को क्लीन कर रही हूँ, क्योंकि थोड़ी देर पहले ही मैंने हसनैन को चाय वगैरह बना के दी थी। तो यहाँ पर अंडों को भी बॉईल करना है मुझे, तो फिर बस अंडे निकाल लूँगी और इनको बॉईल करने के लिए रख लूँगी। सात अंडे मैं यहाँ पर बॉईल करने के लिए रख रही हूँ। ये अंडे का पुलाव है ना मेरे घर में तो सबका फेवरेट है। हमारे इधर हफ्ते में एक बार तो अंडे का पुलाव बनता ही है। तो मैं ये क्विक स्टाइल में बना रही हूँ ना, तो मैंने यहाँ पर दही नहीं डाला है फ्रेंड्स, आप लोग ज़रूर इस पुलाव में दही डालना।
अंडे को बॉईल
बॉईल करने के लिए रख दिया है और साइड में इतने सारे बर्तन थे तो बस मैंने भी उसको वॉश करना स्टार्ट किया। जैसे जैसे बर्तन क्लीन होते जाते हैं ना तो है ना थोड़ा सा रिलीफ मिलता है <laughs> मुझे, क्योंकि बर्तन देखकर है ना मुझे बहुत टेंशन हो जाता है कि पहले मुझे ना बर्तन धोना बिल्कुल नहीं पसंद और ठंडी में ठंडे पानी में बर्तन धोना तो बिल्कुल ही नहीं पसंद। और बर्तन धोते धोते ना मेरा हाथ भी बहुत ऐसे रफ से हो गए अभी। तो खैर यहाँ पर देखिए किचन क्लीन कर लिया है मैंने जल्दी जल्दी से बर्तन धो के। अब यहाँ पर जो भी वेजिटेबल्स मतलब कांदा, टोमेटो जो भी लगेगा उसको बस कट करके रख रही हूँ यहाँ पर और फिर बनाना स्टार्ट करते हैं egg pulao. तो यहाँ पर गैस ऑन कर लिया है, उसके ऊपर एक पतीला रख देंगे और ऑयल डाल देंगे। टू टू थ्री टेबल स्पून डाला था और शाहजीरा डाली थी मैंने एक चम्मच और तेज़पत्ता और दालचीनी डालेंगे और ऑनियन डालकर इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ऑनियन जब तक गोल्डन ब्राउन हो जाता है तब तक हम ये जो बॉईल किए हुए एग्स है उनको भी मैं अच्छे से पील कर लूँगी, छील लूँगी। और यहाँ पर मैंने फ्लावर्स रखना भूल गई थी पीछे, क्योंकि है ना मैं यहाँ पर अगर रोज़ कुकिंग करते पीछे मैं ऐसे फ्लावर रखूँगी ना तो काफ़ी डस्ट बैठ जाता है, पूरा तेल कट हो जाता है, इस वजह से मैं रखती नहीं हूँ। जब वीडियो शूट करना रहता है तभी रखती हूँ। तो खैर यहाँ पर मैंने जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल दिया था वन टेबल स्पून और टोमेटो डाल देंगे दो बड़े साइज़ के। तो यहाँ पर नमक डाल देंगे और बस इसको मिक्स करके रख देंगे जब तक टमाटर गल नहीं जाते तब तक। अगर आप लोग यहाँ पर दही भी यूज़ कर रहे हैं तो टमाटर एक मीडियम साइज़ का लेना और हाफ कटोरी दही लेना, अच्छे से बीट करके डालना वरना दही इसमें फट जाता है, तो अच्छे से बीट करके उसको डालना। अभी यहाँ पर बॉईल किए हुए अंडे के ऊपर हम डालेंगे थोड़ा सा नमक, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला। ये थोड़ा थोड़ा सा ही डालेंगे हम ताकि जो अंडे हैं हमारे वो अच्छे से मसाले के अंदर कोट हो जाए। और यहाँ पर मैंने, मैं भूल गई थी अंडों के ऊपर कट्स लगाना। फ्रेंड्स आप लोग भी पहले कट्स लगाइए और फिर उसके बाद मसाला डालिए उसके ऊपर। मैं भूल गई थी तो फिर मैं अभी करना कर रही हूँ उसके ऊपर एक एक ऐसा तीन तीन कट्स मार रही हूँ। कट्स मारने के बाद है ना अंदर तक मसाला जाता है और अंडे का फ्लेवर है ना पुलाव के अंदर बहुत ही अच्छा आता है। और ये देखिए हो गया मसाले में अंडे को कोट कर लिया है। अब बस इसको फ्राई कर लेते हैं। पाँच से पाँच मिनट ही हमको फ्राई करना है, ज़्यादा नहीं। बस इसको पैन के ऊपर तेल डाल दिया है हमने और बस इसको अच्छे से एक एक करके रख लेंगे और इसको बस पाँच मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे मीडियम फ्लेम पर। जब तक अंडे फ्राई हो रहे हैं तब तक अब यहाँ पर मसाले के पास आ जाते हैं, ये कैसा बन रहा है देख लेते हैं और बाकी के इंग्रेडिएंट्स डाल देंगे इसके अंदर। तो सबसे पहले रेड चिली पाउडर डाल देंगे वन टीस्पून और हल्दी डाल देंगे हाफ टी स्पून, धनिया पाउडर वन टीस्पून, गरम मसाला वन टीस्पून और ज़ीरा पाउडर हाफ टी स्पून। इन सबको डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अगर आपको दही डालना है तो इस स्टेज पर दही डाल के अच्छे से उसको फेंट लेना है, मतलब अच्छे से मिक्स कर लेना है। और फिर उसके बाद हमको अभी अंडे डालना है। अंडे हम देखो इसी वजह से फ्राई करते हैं जब हम ऐसे मिक्स करने के टाइम पे वो टूटे ना। अगर हम डायरेक्टली अंडे ऐसे डालेंगे ना तो वो ना टूटने का डर होता है मिक्स करते हुए। तो खैर यहाँ पर दो मिनट हो गए थे, अंडों को भी मैंने उसके अंदर रखा था दो मिनट के लिए फ्राई होने तक, और फिर उसको साइड में निकाल दिया है। और उसके बाद मैं यहाँ पर डाल दूँगी पानी। हम जितना राइस लेंगे उतना पानी डालेंगे। मैंने एक ग्लास मतलब राइस लिया था तो बस उसके अंदर दो ग्लास पानी डाल दिया है। और यहाँ पर मेरी फ्रेश आ, मैंने पुदीना तोड़ दिया था, मैंने जो अपने गार्डन में उगाया है <laughs> छोटे से गार्डन में। तो खैर कुंडी में डाला था मैंने पुदीना, तो वो बहुत अच्छा आया था। तो फिर बस यहाँ पर उसी को मैंने फ्रेश धनिया को ले सॉरी पुदीने को लेकर उसमें डाल दिया है। और फिर यहाँ पर मैं डाल दूँगी राइस धोकर, और बस पुदीना और थोड़ा सा धनिया डालकर रख दूँगी पकने के लिए राइस को। और यहाँ पर आ जाते हैं, चलिए अब मैं आप लोगों से शेयर करती हूँ कि मैंने न्यू बॉर्न बेबी के लिए क्या-क्या शॉपिंग करी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने बेबी के लिए दो हैंकी ली हूँ, और ये जो टोपी होती है ना, तो अभी ठंडी तो काफ़ी है, इस वजह से मैंने दो टोपी भी ले लिया है उसके लिए। और ये फुल स्लीव्स का एक अच्छा सा उसके लिए ड्रेस, नाइट सूट टाइप ही है, अच्छा है। तो यहाँ पर एक ये ले लिया है, एक बॉक्स वाला रहता है ना, रेडीमेड आता है, मुझे भी पता नहीं अभी इसको क्या बोलते हैं, बस वो आते हैं तो वो ले लिया। और ये ना क्यूट सा ड्रेस लगा मुझे बच्चे के लिए, तो ये भी ले लिया मैंने। और इसको दुपट्टा बोलते हैं हम लोग, तो अब पता नहीं उसको क्या बोलते हैं इंग्लिश में। तो ये भी एक ले लिया है बच्चे के लिए, बहुत अच्छा लगा उसकी मम्मी को ये वाला। और मुझे भी ऐसे सॉफ्ट कपड़े में ना बच्चों के लिए बहुत पसंद आती चीज़ें। और यहाँ पर एक स्वेटर भी ले लिया है, स्वेटर भी बहुत अच्छा मिला उसके लिए मुझे। और ये देखिए उसकी पैंट, और यहाँ पर दो सॉक्स और दो हैंड ग्लव्स होते हैं ना बच्चों के लिए जो मुंह में डालते हैं इस वजह से, तो वो भी ले लिया है। और यहाँ पे उनकी दोनों बेटियों के लिए मैंने शूज़ लिए हैं। तो यहाँ पर सब कुछ मैंने पैक कर दिया बच्चे का और दोनों बच्ची बच्चियों का। और यहाँ पर देखिए ज़ैनब के भी कपड़े रख रही हूँ। और वहाँ पर एक फंक्शन भी है, मुझे वो भी अटेंड करना है। देखते हैं मैं जाऊँगी या नहीं जाऊँगी, मुझे भी अभी पता नहीं है। बस एक एक जोड़ी कपड़े मैंने लेकर रख दिए हैं। और यहाँ पर देखिए पूरी पैकिंग हो गई है, अच्छे से कपड़े रख दिए हैं मैंने। तो बस यह मेरा ये भी काम डन हो गया है। और ये देखिए हमारी पैकिंग हो गई ऑलमोस्ट डन। और नेक्स्ट डे बस हमको निकलना है, कुछ भी इसके अंदर डालना नहीं है, कुछ नहीं, सब कुछ मैंने डाल दिया है। और यहाँ पर देखिए पुलाव भी मतलब राइस भी बन गए थे, उसके ऊपर मैं रख दूँगी अंडे अच्छे से सजा सजा कर, और बस उसको धनिया और पुदीना से गार्निश करूँगी और फिर दम दे के और उसके बाद हम लोग इसको एंजॉय करेंगे। बहुत ही इजी रेसिपी है, बहुत ही मतलब कन्वीनियंट है। अगर कुछ भी ऐसा जल्दी में बनाना हो तो ये रेसिपी आप लोग बना सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स, यही था मेरा आज का व्लॉग। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि मेरे नए नए vlogs आप लोगों को देखने मिले, और बेल आइकन भी दबाइए ताकि मेरे नए नोटिफिकेशंस आपको मिले। तो फ्रेंड्स, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग इसका फाइनल व्यू आगे देखिए। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।